आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी, रसेदार, मुलायम और मज़ेदार कटहल की रेसिपी। आज मैं बिल्कुल अलग तरीके से बनाना दिखाऊंगी। इसे बनाने के लिए कोई झंझट नहीं, कोई भी मसाले पीसने की भी ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल आसान तरीके से और बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में बनाना दिखाऊंगी और बहुत ही मज़ेदार सब्जी बनके तैयार होगी। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है simply food and Flavors में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम का कटहल लिया है। सबसे पहले एक कुकर लेंगे और सारे कटहल को डाल के एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करके आधा चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक को भी ऐड करके एक सीटी आने तक हाई फ्लेम में उबाल देंगे। और यहाँ पे सीटी आ गया है। कुकर की प्रेशर ख़त्म होने के बाद तुरंत ही पानी से कटहल को अलग कर देनी है ताकि ये ओवर कुक ना हो। और मैंने यहाँ पे छन्नी में निकाल दिया था और ये ठंडा भी हो गया है। अब एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों तेल लेंगे और सारे कटहल को इसके अंदर डाल के हमको सेलो फ्राई करनी है हाई फ्लेम में ही। और यहाँ पे हमारा कटहल आधा सेलो फ्राई हो गया है। अब उसमें चार से पाँच छोटे साइज़ के उबले हुआ आलू को ऐड करेंगे, जिन्हें मैंने ऐसे कट कर लिया था, ताकि कटहल और आलू दोनों ही अच्छे तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। कटहल को उबालने से एक गाढ़ा सा चीज़ निकल जाता है और इसे फ्राई करके लेने से कटहल का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है और सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनता है। और ये देखिए, कटहल और आलू दोनों ही अच्छे से भून गए हैं। अब इन्हें एक बर्तन में निकाल देंगे और उसी सेम कढ़ाई में ही दो से तीन चम्मच तेल को मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। आधे चम्मच जीरा और थोड़ी सी खड़े मसाला, जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो उसको ऐड कर सकते हैं। और साथ में ही ऐड करेंगे दो प्याज को, जिन्हें मैंने ऐसे लंबाई में बारीक से काट लिया है। और साथ में ही सात से आठ लहसुन की कलियाँ को भी ऐड कर लेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए, प्याज भून गई है और खुशबू भी आने लगी है।
इसी टाइम कुछ पाउडर मसाला ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और साथ में ऐड कर देंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपनी स्वाद के अनुसार लाल मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी को कुछ देर फ्राई करेंगे। और यहाँ पे एक छोटी चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। साथ में ही स्वाद अनुसार नमक को भी ऐड कर लेंगे। एकदम लो फ्लेम में भूनेंगे, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा, सब्जी भी टेस्ट बनेगा। मसाला भून गया है। अब इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी साइज़ का एक टमाटर को, जिन्हें मैंने ऐसे काट लिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले के साथ। अब उसमें करीबन एक गिलास पानी ऐड कर लेंगे और एकदम लो फ्लेम में परफेक्टली गलने तक गलाना है, ढक्कन को कवर करके। और ये देख सकते हैं कि मसाले अच्छे से गल गया है, एकदम चिकना हो गया है। और जो मसाले नहीं हुआ है, हमें इन्हें ऐसे इस प्रकार की करची से दबाते हुए मसल देंगे ताकि सारे मसाले एक समान चिकना हो जाए। जितना अच्छे से मसालों को पकाएंगे उतना अच्छा टेस्ट सब्जियों में आएगा।
और ये देखिए हमारे ग्रेवी में कितने बढ़िया थिकनेस आ गई है। बिल्कुल ऐसे ही कंसिस्टेंसी चाहिए। फिर भी मैं दो मिनट और पका लूँगी। और उसके बाद यहाँ पे जो सेलो फ्राई किए हुए कटहल और आलू को डाल देंगे, मिला देंगे अच्छे से ग्रेवी के साथ, ताकि सारे ग्रेवी का मसाले हमारे सब्जियों में आ जाए। अच्छे से मिलानी है और दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही भूननी है मसालों के साथ। और यहाँ पे दो मिनट हो गई है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। मैं आधा ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग या ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी को ऐड कर सकते हो। और मिला देंगे अच्छे से।
और कवर करके तीन से चार मिनट और पका लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में ही पकानी है। और ये देख सकते हैं हमारा सब्जी एकदम बढ़िया से बनके तैयार हो गई है। फिर भी कुछ कसर बाकी है, वो भी पूरी कर लेते हैं। आधी चम्मच यहाँ पे गरम मसाला को ऐड करेंगे और साथ में ही धनिया पत्ती को ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देख सकते हैं कि हमारा कटहल की सब्जी कितना बढ़िया है और कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। और ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे अच्छे से मिला दी हूँ। और बस कुछ सेकंड के लिए गरम मसाले और धनिया पत्ती के साथ थोड़ी सी पका लेते हैं कवर करके। और ये हमारा कटहल की सब्जी एकदम रेडी हो चुकी है सर्व करने के लिए। और कितना बढ़िया कलर भी आया है सब्जियों में। एक बार अच्छे से मिला लेंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और सर्व कर लेते हैं। मैं यहाँ पे चावल के साथ सर्व की हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल बटन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली न्यू रेसिपी का अपडेट्स आपको मिल सके। तो बनाएं, खाएं और खिलाएं। और आपकी कटहल की सब्जी कैसे बना है मेरी कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.